तो हाय गाइस, जैसा कि मैंने RoughKopy में टेस्ट सीरीज लॉन्च किया था जिसका पहला टेस्ट सोलह को था, तो उस हिसाब से क्या है, मैं एक रिव्यू आप लोग को आ, सामने रखना चाहता हूँ कि as a examiner, as a copy checker हमारे दिमाग में क्या चलता है। जब भी कोई एग्जामिनर आपका कॉपी चेक करता है उसके दिमाग में चलता क्या है, ताकि आप लोग का भी एक पर्सपेक्टिव बदल जाए कि मुझे लिखना क्या है और कहाँ पे क्या चीज़ छोड़ना है टाइम के हिसाब से। तो देखो, सबसे पहला चीज़ तो ये रखना है आपको याद कि जब भी, भी कोई आप सॉल्यूशंस कर रहे हो तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप ये ध्यान रखना कि उसका आंसर आना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Answer in the sense right answer. अगर उसका आंसर सही नहीं आ रहा है तो एग्जामिनर ऊपर की तरफ देखता है कि सॉल्यूशन आपने जो बनाया है सही बनाया है कि नहीं, फार्मूला जो यूज़ किए हैं सही यूज़ किए हैं कि नहीं। उस हिसाब से क्या है आपको स्टेप मार्किंग मिलता है। लेकिन अगर आपका आंसर राइट है तो एग्जामिनर के पर्सपेक्टिव में एक, एक चीज़ बदल जाता है कि नहीं भाई, सामने वालों को इसका सोल्यूशन पता है तो उसने अच्छा तरीका से बनाया है, तो उसको फुल में फुल मिलता है, नहीं तो आपको एक या दो मार्क्स काट लेते हैं, ठीक है। और रही बात, देखो जब भी, भी आप कोई थ्योरी को अटेम्प्ट करते हो या तो फिर कोई, कोई टेस्ट वगैरह लिखते हो तो उसमें क्या है, डायग्राम बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। नहीं तो एग्जामिनर सोचता है इसको कुछ पता नहीं, क्योंकि वो देखो वो तो पूरा थ्योरी पढ़ेगा नहीं। कोई भी अगर मैं भी अगर कॉपी चेक कर रहा था तो मैं पूरा थ्योरी नहीं पढ़ूंगा, मैं देखूंगा कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है आपके थ्योरी में। अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे मिल गए तो मुझे लगेगा कि नहीं आपको को बहुत कुछ पता है और आप लोगों ने लिखा हुआ है। और कोई भी क्वेश्चंस में समझ लो कोई क्वेश्चंस है उसमें ग्राफ बनाना इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले क्या दिमाग में चलता है कि ये ग्राफ है कि नहीं। अगर वो ग्राफ है तो फिर हम लोग ऊपर की तरफ जाएंगे और देखते हैं कि नहीं हाँ भाई कुछ लिखा है कि नहीं। अगर वो भी अगर, अगर आप ग्राफ नहीं बनाओगे तो उसके दिमाग, दिमाग में चलता है कि नहीं इसको इसके बारे में पता नहीं, बस ये क्या किया है पॉइंट में लिखा है, ठीक है। अगर पंद्रह मार्क्स से जो कोई, कोई क्वेश्चन आ रहे हैं थ्योरी के तो उसमें एटलीस्ट टेन पॉइंट लिखो। अगर आप सिक्स पॉइंट लिखोगे तो क्या लगता है, अधूरा लगता है वो आंसर, लेकिन टेन पॉइंट्स लिखने से एटलीस्ट ये पता चल जाता है सामने वालों को कि आपको इसके बारे में आंसर पता है और आपने लिखा हुआ है। तो एटलीस्ट टेन, टेन पॉइंट आप सारे जो भी टॉपिक आप तैयार कर रहे हो तो एटलीस्ट उस टॉपिक के टेन पॉइंट्स आप बना के लिख दिया करो। और ऐसा नहीं कि जब भी आप पॉइंट्स लिख रहे हो तो उसको क्या करो को वो पॉइंट्स में ही छोड़ दे, उसको ऐसा तरीका से लिखा करो कि वो एक पैराग्राफ नहीं तो दो पैराग्राफ में आ जाए और लगे कि नहीं भाई इसने पॉइंट लिखा हुआ है। नहीं तो कभी-कभी क्या होता है कि बच्चों क्या करते हैं, टाइम मैनेजमेंट या नहीं हो पाता या तो फिर उनको उस चीज़ के बारे में पता नहीं रहता तो वो पॉइंट्स लिख के छोड़ देते हैं। तो ये एक बहुत सामने वाले के मन में एक बहुत ख़राब सा इम्पैक्ट देता है कि इसने पॉइंट लिख के छोड़ दिया, इसके, उसको, इसको पता नहीं था। तो इसके वजह से क्या है, आपको वो पॉइंट्स को क्या है एक पैराग्राफ में दो पैराग्राफ में एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है। और रही बात जब भी आप न्यूमेरिकल सॉल्व करते हो तो न्यूमेरिकल में बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको क्या है कि फॉर्मूला जो लगेगा उसके बारे में, उसके बारे में लिखो और कैसे सॉल्यूशन बन रहा है उसके बारे में लिखो। आप ऐसा मत लिखो कि आ, उस वो फॉर्मूला कैसे आया फिर उसके बाद उसका डेरिवेशन कैसे हुआ, तो ये सब बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं है क्योंकि आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा वहाँ पे। तो इस हिसाब से क्या है कि आप लोग मोस्ट प्रोबेबली एक स्टेप में ध्यान रखो और एक फार्मूला पे ध्यान रखो ताकि आपका आंसर आ जाए और उसमें कम से कम टाइम में क्या है कि आपको उसमें फुल फुल में फुल मार्क्स मिल जाए। तो ये सब कुछ पॉइंट्स है, कुछ बातें हैं, आप लोग को ध्यान रखना पड़ेगा। क्योंकि देखो कोई भी अगर एग्जामिनर कॉपी चेक करता है तो इसके दिमाग में एक चीज़ एक चीज़ पहले से क्लियर हो जाता है। जब आपके दो तीन चार क्वेश्चन राइट होते हैं ऊपर के, तो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है एग्जामिनर के भी कि नहीं सामने वालों को बहुत चीज़ पता है इसलिए वो लिख रहा है और इसने आई के चार पांच क्वेश्चंस राइट किए हुए। तो उस हिसाब से क्या है, एक लय बनता चला जाता है एग्जामिनर के मन में कि नहीं इसको यहाँ पे तेरह मिलने चाहिए तो वो चौदह दे देगा। तो ये एक, एक थोड़ा सा तो इम्पैक्ट पड़ता ही है। मतलब as a copy checker, as a examiner मैं ये सब पॉइंट्स बोल रहा हूँ तो थोड़ा सा तो इम्पैक्ट पड़ ही जाता है उनके मन में कि नहीं सामने वाला को कुछ पता है तो उसको क्या करते हैं, कुछ मार्क्स दे देते हैं। तो ये सब एक पॉजिटिव इम्पैक्ट देता है कोई भी स्टूडेंट का। तो ये सब बातों को आप लोग को ध्यान रखना चाहिए और आप लोग को इस पर काम करना चाहिए ताकि आप लोग भी क्या है एग्जामिनर के जो मन में है तो वो सब भी बातें जान पाओ। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया। Thank you so much for listening and please subscribe to our copy YouTube channel for more videos like this. Thank you so much.